और देश में 17 वी लोग सभा चुनाव होना है। हाला कि चुनाव आयोग द्वारा अभी चुनावी तीथियों की गोशना नहीं की गई है। लेकिन चुनावी सरगर्मिया तेज पर रही है। तो बस्ती जनपद में अभी तक केवल समाजवादी पार्टी ने ही अपने प्रत दिख्रिया ली तो पेश हो ये खास रपोर्ट। कि चुनाव आयोग ने अभी चुनाव की घोशना नहीं कि चुनाव की तीथियों की घोशना नहीं की है। लेकिन जो चुनावी सरगर्मिया है वो तेजी पर है। साहो हमारा MP इस खास कारिकर्म के तहट टीम रफ्तार मीडिया आज उत्तर परदेश के बस्ती जनपत में पहुंच चुकी है। आपको बता दे कि बस्ती जनपत की लोकसफा सीट पर पिछले 10 बरसों से यानि कि दो कारेकाल से भाजपा का कबजा है। और हरिस दिविदी यहां के सांसद है, जबकि बस्ते जनबस की पांच मेधान सभा सीटों में से तीन सपा, एक भाजपा, और एक सुभासपा के कबजे में हैं. प्रतियासियों की तो केवल समाजवादी पाइटी ने प्रतियासि की गोशना की है पर समाजवादी पाइटी ने पूर्व केबिनेट मंतरी राम परसाथ चोधरी पर भरसा जदाय उनको टिकर दिया है जबकि अन्य दलों ने अपने प्रतियासियों की गोशना अभी नहीं की अधिकान्स लोगों का कहना है कि सांसद ऐसा हो जो छेत्र की समस्याओं को समाधान कर सके यहां की जो स्थानी मुद्दे हैं उनको संसद में मजबूती के साथ रखे और हमारी समस्याओं का समाधान करें सांसद ऐसा हो जो छेत्र में रोजगार को ब्रद्दी कर सके सांसद ऐसा हो जो किसानों की समस्याओं को हल कर सके और इनका यह भी कहना है कि सरकार को जो है वही करमचारियों का कहना है कि सरकार को OPS को भी ध्यान में रखना चाहिए और NPS की दगाए OPS को देना चाहिए इनका यह भी कहना है कि सांसलत जो है वो आसानी के साथ हमारे सुख दुख में हमारे साथ होने का एहसास हो ऐसा ना हो कि जीतने के बाद वह नजर ना है आज के लिए यहीं तक अगले एंक में फिर किसी अन्य लोगसवा सीट पर जाकर आपको वहां के क्या कहना मद्दासाओं को वह दिखाएंगे तब तक अपना और अपनों का रखे ध्यान सहयोगी मुहमत टीबू के साथ धर्में दिवेदी रफ्तार मीडिया